नमस्कार, Jeevan Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं Acharya Ashutosh और आज हम चर्चा करते हैं मनोरोग की। मनोरोग अर्थात मन का रोग। इस समस्या में stress, depression, anxiety, insomnia, schizophrenia, यह तमाम बीमारी मनोरोग में ही आते हैं। लेकिन इसका जब विकराल स्वरूप जब हो जाए, जब व्यक्ति की मन की दशाएं जब हिल जाए, तो तमाम सिस्टम ठप सा हो जाता है। इसके कारण क्या हैं और निवारण क्या हैं, आज हम विस्तृत रूप से इस पर चर्चा करते हैं। मनोरोग के लिए सर्वप्रथम जैसे व्यक्ति के, किसी भी व्यक्ति के जीवन में जब झंझावात आ जाए, कोई आंधी तूफान, यानी मनोनुकूल कार्य न होना, जब कभी भी व्यक्ति किसी भी कारण से जाने अनजाने में किसी भी चीज़ों में जब उलझ जाता है, जब फंस जाता है और कोई रास्ता न मिले, तो इस कंडीशन में एक इमोशनल इम्बैलेंसिंग शुरू हो जाती है, जिसके कारण व्यक्ति, बहुत से लोग अपने बुद्धि और विवेक का प्रयोग करके इससे निकल जाते हैं, बहुत से लोग इसमें फंस जाते हैं। परिणाम स्वरूप उनकी मन की दशाएं बिगड़ जाती हैं। कभी वो ज़्यादा खुश होते हैं तो कभी इतने ज़्यादा मायूस कि डिप्रेशन में चले जाते हैं। एंजाइटी लेवल बढ़ जाता है, बहुत क्रोध आता है, चिड़चिड़ापन, गुस्सा आना, यह सब इसके निशानी है। कई बार हार्मोनल चेंजेस होने के कारण भी ऐसी स्थिति होती है। ब्रेन में, मस्तिष्क में यह देखा गया है कि सोडियम का स्तर, केमिकल का लेवल भी इम्बैलेंस होने के कारण ऐसी स्थिति बनती है। योग एक ऐसा माध्यम है जिसको अपना कर, जिसको एडॉप्ट कर, जिसका अभ्यास कर, यौगिक सूक्ष्म व्यायाम, आसन, प्राणायाम, मुद्रा बंध, सूक्ष्म व्यायाम, सूर्य नमस्कार का अभ्यास करके शत प्रतिशत मनोरोग को ठीक किया जा सकता है। इसके भी भीतर एक गहरी सी चीज है, योग निद्रा।
और ध्यान, जप योग, तप योग, ज्ञान योग, ध्यान योग, लय योग, क्रिया योग, स्वरोदय योग, यह सब भिन्न भिन्न प्रकार के मार्ग हैं, माध्यम हैं इसको ठीक करने का। लेकिन उसमें योग निद्रा सबसे सर्वोत्तम माध्यम है मनोरोग को ठीक करने के लिए। जब भी मनोरोग होता है तो व्यक्ति को कब्ज की शिकायत होने लगती है, उसे दूर करके रखा जाए। उसके लिए किसी भी कुशल आयुर्वेदाचार्य के निर्देशन में इसकी चिकित्सा, योगाचार्य के निर्देशन में इसकी चिकित्सा कराएं या किसी भी प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में जा कर के इसकी चिकित्सा लें, शत प्रतिशत फलदायी है। योग में आज हम कुछ ऐसी क्रियाओं का अभ्यास आज हम आपको बतला रहे हैं जो आपको रोज दिन करना है। सर्वप्रथम है आसनों की श्रृंखला में ओनली विश्रात्मक आसन, रिलैक्सेटिव पोज। विश्राम करने से हीलिंग प्रोसेस बढ़ता है, मन की दशाएं ठीक होती हैं, जिसमें शवासन, बालासन, मकरासन, विश्रात्मक आसन और ध्यानात्मक आसन जैसे सिद्धासन, स्वास्तिकासन, वज्रासन, पद्मासन, ध्यानात्मक आसन बैठने में बैठने से ऊर्जा शक्ति बढ़ती है। जो चक्रों का इम्बैलेंसिंग हुआ है, जो निष्क्रिय चक्र हैं, वह भी एक्टिवेट हो जाते हैं। मॉडर्न मेडिकल साइंस में चक्रों को ही ग्लैंड्स कहा जाता है। ग्लैंड्स का भी यदि प्रॉपर फंक्शन में ना आए तो इस प्रकार की समस्या होने लगती है। तो सबसे सहज सी पद्धति है क्रिया योग में या राजयोग में। राजयोग में सबसे बेहतर है योग निद्रा का अभ्यास। हम आपको इसके बारे में अगली कड़ी में बतलाएंगे योग निद्रा। क्योंकि यह 27 मिनट का है तो योग निद्रा विस्तृत रूप से इस पर अगले दिन हम विशेष कर चर्चा करेंगे योग निद्रा के बारे में कि योग निद्रा का अभ्यास कब करें, कैसे करें, ताकि इसका शत प्रतिशत लाभ मिले। इसमें प्राणायाम में जो रिसर्च वर्क कहता है कि भस्त्रिका और कपालभाति शुरुआती दिनों में नहीं करना चाहिए। पहले नाड़ी शोधन, अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास, भ्रामरी, शीतली और शीतकारी प्राणायाम का अभ्यास। तो हम आज आपको बतला रहे हैं कि सबसे पहला जो प्राणायाम का अभ्यास है वह अनिलो-, अनुलोम विलोम। दाहिने हथेली से नासिकाग्र मुद्रा बना लें और इसे धीरे-धीरे बाईं नासिका छिद्र से पहले श्वास को बाहर निकालें।
धीरे धीरे लेफ्ट से इनहेल, फिर राइट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल, फिर धीरे धीरे इससे एक्सहेल और दूसरे से एक्सहेल। इसकी 12 से 15 आवृत्ति आपको करनी है रोज दिन। तत्पश्चात आपको शीतली प्राणायाम या शीतकारी का अभ्यास करना है। शीतली प्राणायाम में जीभ को गोलाकार पाइप की आकृति का बनाते हैं। यह शीतली प्राणायाम जो कपाल प्रदेश में जो विकार है यह उसको नष्ट करता है। शीतली प्राणायाम का आपके नस नाड़ियों पर भी बहुत ही गहरा प्रभाव देखा गया है। शीतकारी जिनका जीभ पाइप की आकृति का नहीं बन पाता, वह टीथ को दांत के भीतर से शीतल वायु का इनहेल करें, अंदर की ओर खींचें। 10 से 15 बार इस प्राणायाम का आपको अभ्यास करना है। साथ में भ्रामरी प्राणायाम, तर्जनी उंगली से कान को बंद करते हैं और भ्रमर गुंजन करते हैं। भ्रामरी मौ की ध्वनि होती है, मुंह बंद करते हैं इनहेल करके, दोनों ओष्ठ मिले हुए। इस प्राणायाम का अभ्यास मन मस्तिष्क पर बहुत ही तीव्र गति से पड़ता है। और आखिरी प्राणायाम प्रणव ध्वनि का उच्चारण, ओंकार नाद, दोनों हथेली ज्ञान मुद्रा में 5 मिनट तक रोज दिन प्रत्येक मनोरोगियों को अभ्यास करना चाहिए प्रणव ध्वनि का। गहरी श्वास भरें। ओ प्राणायाम के तत्पश्चात थोड़ी देर का ध्यान, शांत होकर बैठें, स्थिर सुखम आसनम। जिस अवस्था में स्थिरता हो और सुख की अनुभूति हो, इसमें आपको बैठना है। स्थिरता, स्थूल शरीर स्थिर होते ही चित्त स्थिर होने लगता है। इसीलिए आसनों की परिभाषा है स्थिर सुखम आसनम, जिस अवस्था में स्थिरता हो और सुख की अनुभूति हो।
स्थूल शरीर स्थिर होते ही चित्त धीरे धीरे स्थिर होने लगता है। इसीलिए महर्षि पतंजल ने कहा है, योगश्च चित्त वृत्ति निरोध। योग चित्त की वृत्तियों को रोकता है। चित्त की वृत्ति है चंचलता, यही मनोरोग में होता है। हमेशा चित्त चंचल भागता रहता है, मन एक स्थान पर नहीं टिकता, नहीं लगता। इसलिए ज़रूरत है रोज दिन आपको योग, यौगिक जीवन शैली अपनाने की। बाजार की बनी हुई चीज़ों का सेवन न करें, थोड़ा सा खान पान का खास परहेज रखें, वैसी आहार का सेवन करें। आहार युक्तिपूर्वक आहार और विहार, बातचीत भी, वैसे साहित्य को पढ़ें। बाजार की बनी हुई चीज़, मैदे, तेल, मिर्च, मसाले वाली चीज़ों का सेवन न करें। सात्विक शाकाहार, शुद्ध सात्विक भोजन लें। मांस एवं मदिरा का सेवन न करें, नशा का सेवन न करें। ऐसा करने से थोड़ी देर के लिए तो लगता है कि हमें मन की शांति मिल गई, लेकिन यह अस्थायी निवारण है। अस्थायी रूप से तो आपको इसे छोड़ना ही पड़ेगा। तत्पश्चात इसका भरपूर लाभ आप ले सकते हैं, आप निरोगी बन सकते हैं, आपकी काया निरोगी हो सकती है। पहला सुख निरोगी काया, इसके लिए ज़रूरत है। एक और छोटा सा टिप्स आपको बतला रहा हूं। पांचों उंगलियों के अग्रभाग को मिलाकर इसे प्रेस करके रखें। ऐसा दस बार रोज दिन करना है। ऐसा करने से आपकी चित्त की वृत्तियां, मन की दशाएं स्वतः थोड़ी सी नियंत्रित होंगी। और इसकी बीच के हथेली के बीच के हिस्से पर अंगूठे से पांच पांच बार दबाएं, फिर रिलैक्स करें। ऐसे ही दूसरी हथेली पर भी ऐसा आप करके तो देखें, शत प्रतिशत लाभ आपको मिलने जा रहा है। सिर्फ जरूरत है आपको एक संकल्प शक्ति की, अपने दैनिक जीवन में इसे उतारने की। जैसे ही आपने इसे अपने जीवन में उतार लिया, आप संपूर्ण शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से, भौतिक रूप से आप बन जाते हैं स्वस्थ। आज के लिए बस इतना ही। अगली कड़ी में पुनः आपसे मुलाकात होती है। यदि आप इस Jeevan Mantra चैनल के सब्सक्राइबर हैं, आपका बहुत बहुत आभार। यदि आज तक आपने सब्सक्राइब नहीं, नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। यदि आपके मन में कोई सवाल अभी भी आ रहा है तो आप हमें एक मेल भेज सकते हैं, फ़ोन कॉल कर सकते हैं। बस आज इतना ही। आपका दिन शुभ हो। कल प्रातःकालीन पुनः आपसे मुलाकात होगी एक नई फॉर्मूले के साथ, नई मंत्रा के साथ, नए सूत्र के साथ। Thank you very much. बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद, आभार। हरिओम, नमस्कार।